दोस्तों जो Honor की X-Series होती है न वो इंडिया के अंदर काफी ज़्यादा popular है जैसे कि last year का launch हुआ Honor 8X जो कि काफी ज़्यादा अच्छ स्पेसिफिकेशन के साथ में आया था और अपने price point के सबसे बहुत ज़्यादा अच्छी value for money प्रवाइड करता था वो smartphone और अब इंडिया बोल रहा क्योंकि इसके पिछले बहुत सारे इससे रिजन सा जो कि मैं आप लोगों के इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं तो आप लोग अगर Honor 9X खरीदने वाले हो तो इस वीडियो को इंटलेक्ट जरूर देख लिए नाइक बार खरीदने जबहले दोस्तों अगर IPS LCD पैनल भी बहुत जादा बढ़िया वर्क करता इस फोन के साथ में और बैक साड़ में आप लोगों को इसके अंदर लास बाडी देखने मिल जाएगा जो कि काफी जादा प्रीमियम होती है और फ्रंट साड़ से यह फोन काफी जादा प्रीमियम लगता है क्योंकि इसके जाद में जो चीन है वह भी बहुत थी पत्ली है और इसके अंदर बैजस नहीं होने के जो कारण है न वहाई इस फॉन का पॉप अप सेलफी कामेरा मिलता यह वन आफ दो सबसे पर निस जिसके अंदर इंडा में लॉंच किया है 14000 रुपीज के अंदर अगर आप लोग आप लोगों को कोई dedicated face unlock देखने नहीं मिलता उस्तों आप लोगों में इससे फेस अनलोग कौन ज्यादा यूज़ करता है मुझे comment section में आप लोग बता सकते हो इस फोन में आपको backset में triple rear cameras देखने को मिल जाएंगे 48 megapixel का main camera देखने को मिलता जो के आता sony imx 5802 camera sensor के साथ में और एक 8 megapixel का ultra wide angle lens देखने को मिलता और एक 2 megapixel का depth sensor उसके camera output है वो काफे ज़्यादा impressive है आप लोग इससे काफी अच्छे camera samples expect कर सकते हो लेकिन इस price point के सबसे जितने बाकी सारे इसके competitors है वो इससे काफी जादा better perform करते है जैसे के Redmi Note 8 Pro, Realme 5 Pro, Realme XT इनकी जो camera performance है ने इससे better है और इन सभी फोनों के अंदर आप लोगों को एक macro lens भी देखने को मिलता है जो कि इसके अंदर missing है वैसे macro lens इतना साथ difference create नहीं करता अगर आप लोग उसको use नहीं करते तो इसके front में 16 Megapixel का camera है जो कि वो भी अगेन काफी decent perform करता है यह phone out of the box EMUI 9 पर based है जो के Android 9 5 पर based आता है और दोस्तों इस phone के अंदर आपको Android 10 का update definitely मिलने वाला है और कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है क्यूंकि इसके अंदर आप लोगों को जो भी Android के services है न Google के वो सब भी देखने मिलेंगे बिल्कुल इसलिए और दोस्तों इस पुन के अगर में processor के बारे मैं बात करो तो यहां पर आपको मिलता है किरिन का 710F का chipset जिसके जो performance है न वह बहुत ही जादा कुछ आपको फरक देखने नहीं मिलेगा honor 8 text के comparison में जिसके अंदर भी आप लोग को 710 मिल जो की performance इससे वे better perform करते है और storage टाइप भी आपको इसके अंदर emmc का storage देखने मिल जाएगा price range के अंदर आभी आप लोगों को बहुत सारे phone है जिसके अंदर आपको ufs 2.1 के storage देखने मिलती है अगर आप normal से casual gamer है और आप लोग काफी normal से usage है आप लोगों की तो आप आप लोगों को काफी जाधा कमल के battery backup लेकर करके देगा क्योंकि यह बैटरी के लिए बहुत ही जाधा optimized है इस यह फोन आप लोगों का एक से देड़ दिन बहुत ही जाधा आरम से निकल देगा एक दिन तो आप लोग हैवी इससेच के साथ में इजले निकाल सकते हो लेकिन इसके अंदर जो प्रॉब्लम है न वो इसके फास्ट चार्जिंग के लेकर के इसको आपको टाइप C का पोड भी देखने मिल जाएगा लेकिन बॉक्स के अंदर आपको इसमें वैट का चार्जर देखने को मिल जाएगा और आगर आप लोग इस समय करेंड मार्केट के बा वैट का फास्ट चार्जर देखने मिलता है तो इस प्रैस रेंज के अंदर फास्ट चार्जर होना एक डेफिनेटली मस्ट है चीज हो चाती है इस ताइम के लिए और हाँ दोस्तों की और एक डिसाड्मेंट है कि इसके कैमरे के अंदर आप लोग 4K वीडियो रिकॉर्डि मिल जाता है तो दोस्तों ओवराल यह फोन काफी जादा डिसेंट सा पैकेज काफी अवरेज सी पफामेंस एवरेज कैमरा एवरेज बैटरी लाइफ डिस्प्लेइश फिस फोन को लेने का एक में रिजन यह हो जाता है कि अगर आप लोग पॉप अप सेलफी कैमरा के काफी और बताना अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना कि में रोज आप लोगों के लिए से इंट्रेसिंग वीडियो लाते रहता हूं